हेलो दोस्तों, मैं हूं अभिनव और आज हम unboxing और review करने वाले हैं apple के नए M2 processor के साथ आने वाले ipad Air का। इस ipad Air की प्राइस शुरू होती है उनसठ हजार नौ सौ रुपए से और आप इस पर ज्यादा से ज्यादा एक लाख चवालीस हजार नौ सौ रुपए खर्च कर सकते हैं। ये पहली बार हुआ है कि ipad Air को 13 इंच की स्क्रीन साइज के साथ लॉन्च किया गया है। इसके अलावा M2 chip का आना, कैमरा का लैंडस्केप साइड पर शिफ्ट होना और नई Apple Pencil Pro और उसके सभी फीचर्स का सपोर्ट इस साल के ipad Air में हुए कुछ बड़े बदलाव है। इन फीचर्स के बारे में हम आगे बात करेंगे ही, लेकिन उससे पहले unboxing करके देख लेते हैं कि बॉक्स में हमें क्या-क्या मिलता है। ये है नए ipad Air का बॉक्स। सामने आपको ipad Air की तस्वीर मिल जाती है नए वॉलपेपर के साथ। लेफ्ट और राइट साइड में ipad Air लिखा है और ऊपर और नीचे की तरफ आपको apple का लोगो मिल जाता है मैचिंग कलर में। पीछे आपको इसके मॉडल और बॉक्स कंटेंट्स की जानकारी दी है। यहीं पर दिए इन दो टैब्स को पुल करने के बाद आप इसकी लिड को आराम से उठा सकते हैं। बॉक्स में सबसे ऊपर आपको ipad Air रखा हुआ मिलेगा इस फ्रॉस्टेड पेपर के इन्वेलप में। ipad के नीचे आपको एक पैकेट मिल जाता है जिसमें एक क्विक स्टार्ट गाइड मिल जाती है जो आपको ipad के बेसिक फंक्शंस को इस्तेमाल करना सिखाती है और एक पेपर मिल जाता है रेगुलेटरी इंफॉर्मेशन के साथ। इस बार इसमें apple स्टिकर्स नहीं दिए हैं और अब से नए लॉन्च होने वाले सभी apple प्रोडक्ट्स में स्टिकर्स मिलने की उम्मीद हमें छोड़ देनी चाहिए। इसके अलावा बॉक्स में एक 20 वॉट का चार्जर भी मिलता है और इसी के साथ एक braided USB type C to type C cable भी मिल जाती है। मैंने इस M2 iPad Air का 13 inch वाला वाईफाई वेरिएंट खरीदा है एक सौ अट्ठाईस जीबी की इंटरनल स्टोरेज के साथ। इसकी सेलिंग प्राइस है उनासी हजार नौ सौ रुपए। मैंने इसे यूनिकॉर्न apple स्टोर से खरीदा है जहां मुझे इस पर 6% का स्टूडेंट डिस्काउंट और आईसीआईसीआई बैंक का क्रेडिट कार्ड इस्तेमाल करने पर इंस्टेंट कैशबैक भी मिल रहा था। 6% के हिसाब से मुझे इस ipad पर चार हजार सात सौ चौरानवे रुपए का स्टूडेंट डिस्काउंट मिला और आईसीआईसीआई क्रेडिट कार्ड इस्तेमाल करने पर चार हजार रुपए का इंस्टेंट कैशबैक भी मिला और फाइनली मुझे इस ipad के लिए इकहत्तर हजार एक सौ छह रुपए देने पड़े। फिजिकल ओवरव्यू की अगर हम बात करें तो सामने की तरफ आपको बड़ा सा 12.9 इंच का डिस्प्ले मिल जाता है। यही लॉन्ग एज पर आपको इसका 12 मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा और एक माइक्रोफोन भी दिख जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं मैं इसे स्क्रीन गार्ड लगाकर ही इस्तेमाल कर रहा हूं, सिर्फ स्क्रीन को प्रोटेक्ट करने के लिए नहीं बल्कि फिंगरप्रिंट्स को मैनेज करने के लिए भी। जब मैंने इस ipad को बिना स्क्रीन गार्ड के इस्तेमाल किया तो इस पर काफी ज्यादा फिंगरप्रिंट्स दिख रहे थे। इस ESR के स्क्रीन गार्ड की वजह से फिंगरप्रिंट्स काफी हद तक कम हो गए हैं। अगर आप भी इस स्क्रीन गार्ड को चेकआउट करना चाहते हैं तो इसके साथ मैंने जो सारी एक्सेसरीज अपने iPad Air 13 inch के लिए खरीदी है उनकी भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। मैंने इन एक्सेसरीज पर एक डेडिकेटेड वीडियो भी बनाया है। अगर आपको इन एक्सेसरीज के बारे में और जानकारी चाहिए तो पहले आप उस वीडियो को देखिए, फिर डिसाइड कीजिए कि आपको ये एक्सेसरीज लेनी है या नहीं।
एक्सेसरीज के वीडियो की लिंक आपको आई बटन और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब वापस आते हैं ipad के फिजिकल ओवरव्यू पर। तो लेफ्ट साइड इसकी पूरी तरह से क्लीन है और राइट साइड में आपको Apple Pencil चार्ज करने के लिए सेंटर में एक जगह और वॉल्यूम बटन्स मिल जाते हैं। ऊपर की तरफ दो स्पीकर ग्रिल्स के साथ एक टच आईडी सेंसर है और नीचे की तरफ दो और स्पीकर ग्रिल्स के साथ एक यूएसबी टाइप सी पोर्ट है। चार स्पीकर ग्रिल्स आपको जरूर इसमें दिख जाएंगे, लेकिन स्पीकर्स आपको इसमें दो ही मिलते हैं। पीछे आपको कॉर्नर में माइक्रोफोन के साथ एक 12 मेगापिक्सल का कैमरा मिल जाता है। सेंटर में बड़ा सा पॉलिश्ड apple लोगो है और नीचे की तरफ ipad Air की ब्रांडिंग के साथ एक्सेसरीज लगाने के लिए थ्री पिन का कनेक्टर भी मिल जाता है और इसकी पर्पल फिनिश को भी आप यहाँ से देख सकते हैं। इस ipad की थिकनेस सिर्फ 6.1 मिलीमीटर की है और ये यूनिबॉडी एल्यूमिनियम से बना है। डिस्प्ले पर कोई सिरेमिक शील्ड का प्रोटेक्शन होने की जानकारी apple की तरफ से नहीं दी गई है, तो हम मान के चलेंगे कि ये नॉर्मल टेम्पर्ड ग्लास से बना है और इसलिए इस पर स्क्रीन गार्ड लगाना जरूरी हो जाता है। ओवरऑल इसे काफी अच्छे से बनाया गया है और इतना पतला होने के बावजूद भी ये कहीं से कमजोर नहीं लगता। इस 13 इंच वाले ipad Air में दिए गए डिस्प्ले की एक्चुअल साइज है 12.9 इंच और ये एक एलईडी बैकलिट डिस्प्ले है जो 2732 बाय 2048 के रेजोल्यूशन के साथ आता है। ये fully laminated display P3 wide colour range को सपोर्ट करता है और इस वजह से इसमें कलर्स काफी डीप और वाइब्रेंट नजर आते हैं। बढ़िया रेजोल्यूशन और वाइड कलर रेंज की वजह से इसकी पिक्चर क्वालिटी काफी अच्छी नजर आती है। इसमें मूवीज देखने का अलग ही मजा है, सिर्फ क्वालिटी की वजह से नहीं बल्कि इसके बड़े साइज की वजह से भी। इसमें आप full desktop style web browsing कर सकते हैं और इसका एस्पेक्ट रेशियो लगभग स्क्वायर होने की वजह से इसे किसी भी डायरेक्शन में पकड़ने पर वेब पेज पूरा नजर आता है और एक कंप्लीट ब्राउजिंग एक्सपीरियंस आपको इसमें मिलता है। इस ipad में आपको apple की M2 चिप मिल जाती है आठ जीबी की रैम के साथ और बेंचमार्क्स के मामले में ये ipad आसानी से किसी भी laptop की बराबरी कर सकता है। इसके परफॉर्मेंस को डिस्क्राइब करने के लिए मैं बस एक ही बात कहूंगा कि आप इसमें जो भी काम करना चाहते हैं वो बिल्कुल स्मूथली हो जाता है। मुझे इसे इस्तेमाल करते समय ऐसा कभी नहीं लगा कि कोई एक्शन करने में ये ipad स्ट्रगल कर रहा है और M2 चिप होने की वजह से इस ipad से यही उम्मीद भी थी। इस ipad की कैपेसिटी को टेस्ट करने के लिए मैंने इसमें काफी सारी ऐप्स बैकग्राउंड में ओपन रखी और फिर इसे इस्तेमाल किया, फिर भी मैं इस ipad को जरा भी स्लो नहीं कर पाया। इसमें गेम्स खेलना भी एक काफी एंजॉयबल एक्सपीरियंस बन जाता है क्योंकि ये ipad बड़े से बड़े गेम्स में भी सबसे बेस्ट ग्राफिक्स सेटिंग्स को सपोर्ट करता है। बीजीएमआई में आप इसे अल्ट्रा एचडीआर ग्राफिक्स और अल्ट्रा फ्रेम रेट्स पर रख कर भी खेलें तब भी आपको कोई लैग या फ्रेम ड्रॉप नजर नहीं आएगा। लेकिन इतने बड़े ipad को पकड़कर अगर आप ज्यादा देर तक गेम्स खेलें तो आपके हाथ जरूर दर्द करने लगेंगे। अगर आप इस ipad पर गेमिंग का डिटेल रिव्यू देखना चाहते हैं तो कमेंट करके मुझे जरूर बता देना। मैं इस पर टच स्क्रीन, गेमिंग कंट्रोलर और keyboard और माउस इन सभी तरीकों से गेम्स खेलने का एक्सपीरियंस एक डेडिकेटेड वीडियो में आपके साथ शेयर कर दूंगा। इस ipad में आपको मल्टीटास्किंग।
करने के लिए सभी ज़रूरी फीचर्स मिल जाते हैं, जैसे कि स्प्लिट व्यू और स्लाइड ओवर एप्स। साथ ही साथ आपको इसमें काफ़ी काम के जेस्चर्स भी मिलते हैं, जैसे तीन उंगलियों से पिंच और स्प्रेड करने पर कॉपी और पेस्ट कर पाना, तीन उंगलियों से ही स्वाइप करने पर अंडू या रिडू कर पाना, चार उंगलियों से स्वाइप करके ऐप्स को स्विच कर पाना, बॉटम लेफ़्ट कॉर्नर से स्वाइप करने पर स्क्रीनशॉट और बॉटम राइट कॉर्नर से स्वाइप करने पर क्विक नोट्स लिख पाना। ये सभी फीचर्स इस ipad को इस्तेमाल करने का एक्सपीरियंस और भी स्मूथ बना देते हैं। मल्टीटास्किंग के लिए आपको इसमें स्टेज मैनेजर का फीचर मिल जाता है। स्टेज मैनेजर का फीचर बिल्कुल सैमसंग के डेस्क मोड की तरह काम करता है और इसकी मदद से आप ऐप्स को किसी laptop की तरह रिसाइज करके इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन इस फीचर का पूरा फ़ायदा उठाने के लिए आपको इसके साथ एक keyboard और माउस ज़रूर इस्तेमाल करना पड़ेगा। ये ipad नोट्स लेने के लिए Apple Pencil Pro और Apple Pencil USB-C को सपोर्ट करता है, लेकिन आप इसके साथ काफ़ी सारी थर्ड पार्टी स्टाइलस भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नई Apple Pencil Pro इस्तेमाल करने पर आपको प्रो आईपैड्स वाले सभी फीचर्स इस ipad Air में भी मिल जाते हैं। Apple Pencil Pro की unboxing और review का वीडियो मैं जल्द ही अपने चैनल पर अपलोड करने वाला हूँ, तो अगर आप उसमें इंटरेस्टेड है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। कैमराज आपको इस ipad में दो मिलते हैं। पीछे 12 मेगापिक्सल का कैमरा है जो आईफोन्स में भी हमें देखने को मिलता है और इस बैक कैमरा की पिक्चर क्वालिटी टैबलेट की जरूरतों के हिसाब से काफी अच्छी है। इसमें आप 4K videos भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। सामने भी आपको 12 मेगापिक्सल का ही कैमरा मिलता है जो अब लैंडस्केप मोड में है, तो वीडियो कॉल्स करने के लिए अब ये परफेक्ट है। इसमें आपको सेंटर स्टेज का फीचर मिल जाता है, तो आप कहीं भी हो ये कैमरा आपको ढूंढ ही लेगा। बैटरी इस ipad में 36.59 वाट आवर की दी गई है और इसे चार्ज करने के लिए आपको बॉक्स में ही 20 वाट का चार्जर भी मिल जाता है। बॉक्स में दिए गए 20 वाट के चार्जर से इस ipad को चार्ज होने में दो घंटे और 41 मिनट का समय लगा और एक फुल चार्ज पर मैं इसे 9 घंटे और 38 मिनट तक इस्तेमाल कर पाया। और इसे इस्तेमाल करते समय इसकी ब्राइटनेस को मैंने 100% पर रखा था। इसी के साथ Apple Pencil Pro भी इससे कनेक्टेड थी, तो ये ipad पूरा दिन मेरी Apple Pencil Pro को भी चार्ज कर रहा था। इतनी पावरफुल M2 chip और इतना बड़ा और ब्राइट डिस्प्ले होने के बाद भी 9 घंटे से ज्यादा की बैटरी लाइफ मिलना सच में एक काफी बड़ी बात है। अगर आप इस ipad को दिन में पाँच घंटे भी इस्तेमाल करते हैं तब भी ये एक फुल चार्ज पर आराम से दो दिन चल जाएगा। अगर आप इस iPad Air को एक laptop रिप्लेसमेंट की तरह इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आपको इसका 13 inch वाला मॉडल ही लेना चाहिए, क्योंकि 11 इंच की स्क्रीन laptop की तरह यूज करने में कहीं ना कहीं कम पड़ जाएगी। मैं इस ipad की लिंक के साथ सभी एक्सेसरीज की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इसी के साथ ये सलाह भी दूंगा कि इस ipad को खरीदने से पहले आप यूनिकॉर्न, रिलायंस या क्रोमा जैसे स्टोर्स में जाकर पहले इसे थोड़ी देर इस्तेमाल करके देखें, तभी आपको पता चलेगा कि आपके लिए कौन सा मॉडल सही है। और मैंने ये भी देखा है कि स्टोर्स में ये ipad सभी ऑफर्स लगाकर ऑनलाइन से सस्ता ही मिलता है, तो फिजिकल स्टोर्स में जाकर लेने से आप थोड़े पैसे भी बचा लेंगे। तो ये थी unboxing और एक review apple के नए 13 inch वाले iPad Air का। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक जरूर कर देना। ऐसे ही वीडियोस देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।